दोस्तों, आज की वीडियो में आपको यह बताएंगे कि आप अपने राशन कार्ड में फैमिली मेंबर में, मतलब आपका जो राशन कार्ड है, आपके घर का जो राशन कार्ड है, उस राशन कार्ड को आप चेक कर सकते हैं कि उसमें आपके फैमिली मेंबर में जितने भी परिवार हैं, जितने भी सदस्य हैं, क्या उन सब सदस्य का नाम उस राशन कार्ड में जुड़ा हुआ है या नहीं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने mobile के प्ले स्टोर पर आ जाना है। चलिए यहाँ पर हम अपने mobile के प्ले स्टोर पर आ जाते हैं और यहाँ पे हमारा जो प्ले स्टोर है हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में यहाँ पे हम सर्च बार में सर्च करते हैं मेरा राशन। इसके बाद इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं ऑलरेडी मैंने इसे इंस्टॉल किया, आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, कर लीजिए। और इसके बाद में यहाँ पे जैसे इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब देखिए फ्रंट पेज पे आपका जो कुछ इस तरह का इंटरफेस अपन ओपन होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखिए दो लैंग्वेजेस सेलेक्ट करने हैं। जैसे वो आपका दो लैंग्वेज सेलेक्ट होता है, एक इंग्लिश एक हिंदी, आपको वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे उसके बाद में पंजीकरण एक संख्या होता है, उस पर आपको क्लिक कर देना। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो गया है। अब यहाँ पर ऊपर लिखा है O N O R C पंजीकरण, और इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी है लैंग्वेजेस आप चेंज कर सकते हैं। जैसे आपका आ, इंडिया में जितनी भी पैन इंडिया में जितना भी लैंग्वेजेस है, जैसे बंगाली, इंग्लिश, हिंदी, कन्नड़ा, मलयालम, पंजाबी, उड़िया, गुजराती, मराठी, तेलुगु, तमिल, उर्दू और जो भी लैंग्वेजेस हैं आप वो चूज कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर चलिए मैंने हिंदी को चूज किया है। हिंदी को चूज करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपल सा सीधा सा लिखा हुआ है राशन कार्ड नंबर दर्ज करें, मतलब राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ पर डालना है। तो हमारा जो राशन कार्ड नंबर है हम वो डाल देते हैं और इसके बाद में डालने के बाद में यहाँ पर अब हम जैसे हमारा पूरा राशन कार्ड नंबर डाल देने के बाद में अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है नीचे सबमिटेड। अब सबमिटेड पे जैसे हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो राशन कार्ड का मतलब जितने भी मेंबर्स हैं, सबसे पहले तो राशन कार्ड का विवरण, राशन कार्ड का नंबर, मूल्य राज्य, मूल्य जिला, योजना, पता जौनपुर। उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे आके देख सकते हैं आपका सदस्य का विवरण, प्रवासी प्रवासी सदस्यों का चयन। आपके फैमिली मेंबर में जितने भी लोग रहेंगे उनकी जो सदस्यता आईडी होती है वो और सीरियल नंबर और उनका नाम भी यहाँ पर देख सकते हैं, वो सब सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने जो राशन कार्ड में एक चेक कर सकते हैं कि आपके मतलब राशन कार्ड में जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनका नाम है या नहीं है। नीचे आप आएंगे तो माइग्रेशन विवरण है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। राज्य पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश है और इसके बाद यहाँ पे ज़िला सेलेक्ट कर लेंगे। अब मेरा ज़िला, आपका ज़िला जो भी रहेगा वो यहाँ पे जौनपुर। इसके बाद में यहाँ पे आप कौन से महीने में आप मतलब जैसे मान लीजिए अप्रैल महीने में, और यहाँ पे सेल्स मतलब दो हज़ार इक्कीस बाईस कर देते हैं और फिर यहाँ पे mobile नंबर डालते हैं और यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं कौन सा है, क्या चीज़ है, वो सब चेक करने के लिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बट इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको ये है कि आपको ये चेक करना है कि सबसे पहले आपका, आपके जो फैमिली सदस्य में जितने भी मेंबर्स हैं उनकी आईडी जनरेट, उनका नाम है या नहीं है, क्योंकि वो यूनिट के हिसाब से अब राशन मिलता है तो राशन आपको मिलेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर जैसे जैसे देख सकते हैं मैंने दिखाया, आप चेंज चेक कर सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर का नाम राशन कार्ड में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.